रादे रादे आशा करते हूँ कि आप सभी लोग खोश होंगे, स्वस्त होंगे, मस्त होंगे आज मैं आप लोगों को जया एकादसी की कथा सुनाने जा रही हूँ यह जया एकादसी माग मास शुक्ल पक्च की एकादसी तिथी को जया एकादसी के नाम से जाना जाता है हर एकादसी का एक अपना नाम है और उस नाम के अनुसार उस एकादसी का अपना एक बड़ा ही विशेश महत्व है इस एकादसी को भीस्म एकादसी भी कहा जाता है इस दिन भीस्म जी ने युधिश्टी जी को ग्यान दिया था ग्यान पाने के कारण इस एकादसी को भीस्म एकादसी के नाम से भी जाना जाता है एकादसी ब्रत को ब्रतों का राजा कहा जाता है वह इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो को भी एकादसी के ब्रत को धारान करता है नियमों का पालन करता है उस पर भगवान श्री हरी विश्णू की किरपा सदा सर्वदा बनी रहती है वह बेक्ती इस प्रित्फी लोग के सभी सुखों को भोग कर मृत्य के बाद बैकुंट धाम को प्राप्त करता है जया एकादसी की कथा को बड़े ही भक्ती भाव से सुनते हैं किरप्या कमेंट बॉक्स में जय श्री लक्ष्मी नारान अवसे ही लिखते हैं बड़े ही प्रेम पुर्वक भक्ती पुर्वक इस कथा को सुनते हैं माग माश शुक्ल पक्ष की जया एकादसी की कथा एक बार युधिश्टी जी ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि आपने माग माश के कृष्ण पक्ष की शड तिला एकादसी का वर्णन किया है अब किरपा करके यह बतलाइये कि शुक्ल पक्ष में कौन सी एकादसी होती है उसकी विधी क्या है तथा उसमें किस देवता का पूजन किया जाता है भवान श्री कृष्ण कहते हैं, राजेंद्र बतलाता हूं, सुनो, माग मास के शुक्ल पक्ष में जो एकादसी होती है, उसका नाम जया है, वह सब पापों को हरने वाली उत्तम तिथी है, पवित्र होने के साथ ही पापों का नाश करने वाली है, तथा मनुष्यों को भोग और मोक्ष प्रदान करती है, इतना ही नहीं, वह ब्रह्म हत्या जैसे पाप तथा विशाचत्यों का विनाश्वी करती है, इस ब्रत को करने पर मनुष्यों को कभी भी प्रेत योनी में नहीं जाना पड़ता है, इसलिए राजन प्रेत्न पुर्वक जया नाम की एकादसी का ब्रत करना चाहिए, एक समय की बात है, स्वर्ग लोक में देवराज इंद्र राज करते थे, देवगन पारिजात ब्रक्षों से भरेवी नंदन्वन में अपसराओं के साथ विहार कर रहे थे, पचास करोड़ गंधर्वों के नायक देवराज इंद्र ने स्वेक्षा उसमें गंधर्व गान कर रहे थे, जिनमें पुष्पदंत, चित्रसेन तथा उनका पुत्र ये तीन प्रधान थे, चित्रसेन की इस्त्री का नाम मालिनी था, मालिनी से एक कन्या उत्पने हुई थी, जो पुष्पवन्ती के नाम से विख्या थी, पुष्पदंत गंधर् आते थे मालेवान पुश्पूवंती के रूप पर अत्यंत मोहित थे ये दोनों भी इंद्र के संतोश के लिए नित करने के लिए आये थे इन दोनों का गान हो रह था इनके साथ अपसराय में थी परसपर अनुराध के कारण ये दोनों मोह के वशी भूत हो गए चित्त में भ्रांती आगी इसलिए विशुद गान न गा सके कभी ताल भंग हो जाता कभी गीत बंद हो जाता इंद्र ने इस प्रमाद पर विचार किया और इसमें अपना अपमान समझ करके कुपित हो गए अतह इन दोनों को शाप देती हुए बोल हो जाओ इंद्र के इस प्रकार श्राप देने पर दोनों के मन में बड़ा ही दुख हुआ वी हिमाले परवत पर चले गए और पिसाच योनी को पाकर भेंकर दुख भोगने लगे सारेरिक पातक से उत्पन्य ताप से पीडित होकर दोनों ही परवत की कंदराओं में विचरते रहते थे एक दिन पिसाच ने अपनी पतनी पिसाची से कहा कि हमने कौन सा पाप किया है जिससे ये पिसाच योनी प्राप्त हुई है नरक का कष्ट अत्यंत भेंकर है तथा पिसाच योनी भी बहुत दुख देने वाली है अतहक पूर्ण प्रेत्न करके पाप से बचना चाहिए इस चिंता मगन होकर वे दोनों दुख के कारण सुखते जा रहे थे देव योग से उन्हें माग मास की एकादसी तिथी प्राप्त हुई जया नाम से विक्यात तिथी जो सब तिथियों में उत्तम है आई उस दिन दोनों ने सब प्रकार के आहार का त्याग कर दिया जलपान त हो गया उनके प्राण लेने वाली भैंकर रात उपस्थित हुई उन्हें नीद नहीं आई वे रती या कोई भी सुख नहीं पासके सुर्ययोदे हुआ द्वादसी का दिन आया उन पिसाचों के द्वारा जया के उत्तम ब्रत का पालन हो गया उन्होंने रात में जागरां भ प्रत की प्रहौ से वहान विष्णों की शक्ति से उन दोनों की पिसाचता दूर हो गई पुष्पबंती और मालेवान अपने पूर्व रूप में आ गए उनके हिदे में वही पुराना इसने उमर पड़ा था उनके सरीर पर पहले ही जैसे अलंका शोभा पा रहे थे वे द उन्हें इस रूप में उपस्तित देखकर इंद्र देव को बड़ा ही विष्मे हुआ उन्होंने पुछा बताओ किस कुन्य के प्रहाब से तुम दोनों का पिसाचत दूर हुआ तुम मेरे शाप को प्राप्त कर चुके थे फिर किस देवता ने तुमें इससे चुटकारा दिलाया मालिवान बोलर स्वामी भगवान वासुदेव की किर्पा तथा जया नामक एकादसी की ब्रत से हमारी पिसाचता दूर हो गई तब इंद्र देवता ने कहा कि तो अब तुम दोनों मेरे कहने से सुधा पान करो जो लोग एकादसी की ब्रत में ततपर और भगवान श्री कृष्ण के शनागत होते हैं वे हमारे भी पूजनिये हैं भगवान श्री कृष्ण कहते हैं राजन इस कारण एकादसी का ब्रत करना चाहिए नप्शिष्ट जया ब्रह्म हत्या का पाप भी दूर कर देने वाली है जिसने जया का ब्रत धारन किया उसे सब प्रकार के दान दिये और समपुन यग्यों का अनुस्ठान कर लियाा इस महातम के पढ़ने और सुनने से अगनिस्ट होम यग्य का फल प्राप्त होता है भगवान स्री कृष्ण की जै हो, सभी देवताओं की जै हो, भगवान स्री हरी विष्णों की जै हो, सभी रिश्यों की जै हो, सभी द्रश्य रिश्यों की जै हो, सभी और द्रश्य रिश्यों की जै हो आशा करती हूँ कि जया एकादसी की यह कथा आप लोगों को अच्छी लगी होगी किरपया वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा बेल आइकन दवाने ना भूलिएगा कमेंट वाक्स में जय श्री राम अवसे ही लिख दीजेगा आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद